जय हिंद, नमस्कार, हाजिर हूं एक नए वीडियो के साथ। दोस्तों आज हम CUET 2022 का जो हिस्ट्री का डोमेन सब्जेक्ट है उसके theme 11 rebels and the Raj, the revolt of 1857 and its representations के क्वेश्चंस को रिव्यू करेंगे। सबसे पहला सवाल के दोस्तों कि टेंथ ऑफ मई 1857 को जो म्यूटिनी ब्रोक आउट हुई वो कहां पर हुई? आपके ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है मेरठ, बैरकपुर, कानपुर या दिल्ली। तो दोस्तों 10 मई अठारह को जो म्यूटिनी ब्रोक आउट हुई थी वो मेरठ में हुई थी, वो मेरठ में हुई थी। मेरठ जो कि यूपी में सिचुएटेड है। Next, the sepoys of revolt 1857 arrived Delhi on. देखिए दोस्तों अभी हम लोगों ने पहले क्वेश्चन में क्या पढ़ा कि टेंथ ऑफ मई 1857 को जो रिवोल्ट हुआ वो मेरठ में हुआ और उसी रात सारे के सारे जो सैनिक थे वो पैदल चलकर दिल्ली आए। इसका मतलब इलेवेंथ ऑफ मई 1857 को वो दिल्ली पहुंचते हैं। कहां? लाल किले के पास। उस वक्त मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर लाल किले में ही मौजूद था। Next, who led the revolt of 1857 from Delhi? मैंने अभी इसका जवाब दे दिया, इसका सही उत्तर है बहादुर शाह जफर, आखिरी मुगल बादशाह भारत में। नेक्स्ट, नाना साहेब ने 1857 के रिवोल्ट को कहां से लीड किया था? आपके ऑप्शन है झांसी, कानपुर, अवध या बिहार। तो नाना साहेब ने इस पूरे के पूरे रिवोल्ट को कानपुर से लीड किया था। नेक्स्ट, बिहार में इस रिवोल्ट में अंग्रेजों के खिलाफ किसने मोर्चा संभाला था? मतलब 1857 का जो रिवोल्ट था उसमें बिहार से किसने लीड किया था? आपके ऑप्शन गए नाना साहेब, मौलवी अहमदुल्ला, कुंवर सिंह या बिरजिस कादिर। सही उत्तर के दोस्तों कुंवर सिंह ने लीड किया था बिहार से against Britisher in 1857 revolt. Next, Shahmal become the leaders of 1857, become the leader of the revolt of 1857 of Pargana Baraut. Pargana Baraut से 1857 के रिवोल्ट को लीड करने वाले जो शाहमल थे, आपको बताना है कि ये है कहां पर सिचुएटेड, किस राज्य में सिचुएटेड है परगाना बरौत, और जहां से शाहमल ने लीड किया था 1857 के रिवोल्ट को। आपके ऑप्शन गए मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, झारखंड या बिहार। सही उत्तर के दोस्तों उत्तर प्रदेश में स्थित गए जहां से इन्होंने लीड किया था। Next, summary settlement was introduced by British in. Summary settlement को अंग्रेजों के द्वारा कहां पर इंट्रोड्यूस किया गया था? आपके ऑप्शन है अवध, सिंध, बंगाल या मद्रास। सही उत्तर है दोस्तों समरी सेटलमेंट को अंग्रेजों के द्वारा अवध में इंट्रोड्यूस किया गया था। नेक्स्ट, सब्सिडियरी अलायंस को अवध के ऊपर इंपोज कब किया गया था? आपके ऑप्शन गए 1785, 1801, 1809 या 1819। सही उत्तर है दोस्तों 1801 में अवध के ऊपर इंपोज किया गया था सब्सिडियरी अलायंस।
नेक्स्ट, लैंड रेवेन्यू पॉलिसी, ये जो समरी सेटलमेंट है जो अवध में इंट्रोड्यूस किया गया था, जैसा कि अभी हम लोगों ने प्रीवियस क्वेश्चंस में पढ़ा है, आपको बताना है कि ये जो लैंड रेवेन्यू पॉलिसी है जिसको हम लोग समरी सेटलमेंट कहते हैं, ये लाया कब किया गया अंग्रेजों के द्वारा। आपके ऑप्शन आपके स्क्रीन में है 1819, 1856, 1886 या 1905। सही उत्तर के दोस्तों, लैंड रेवेन्यू पॉलिसी जिसको समरी सेटलमेंट कहा जाता है, इसको इंट्रोड्यूस किया गया था 1856 में, कहां पर? अवध में। उस गवर्नर जनरल का नाम बताओ जिसने इंट्रोड्यूस किया सब्सिडियरी अलायंस, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, इसके आने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। तो वो गवर्नर जनरल जिसने इंट्रोड्यूस किया सब्सिडियरी अलायंस, उसका नाम है लॉर्ड वेलेजली। लॉर्ड वेलेजली ने इंट्रोड्यूस किया था सब्सिडियरी अलायंस को। Next, captain Hearsay was given protection by, अगर आप लोगों ने एनसीईआरटी अच्छे से पढ़ा है तो इनका जिक्र आता है जब अवध में रिवोल्ट बहुत तेजी से बढ़ने लगा तो इनका जिक्र वहां पर आया कि कैप्टन हियरसे को प्रोटेक्शन किसके द्वारा दिया गया था? अवध की मिलिट्री पुलिस के द्वारा दिया गया था अगेंस्ट जो लोग रिबेल कर रहे थे, उनके टारगेट पर अंग्रेज थे, जो अंग्रेज दिखेगा उसको मार देंगे। बहुत हो गया बर्दाश्त, सुबह से हो गई शाम। नेक्स्ट, सती प्रथा को खत्म करने के लिए जो कानून है वो किस साल पास किया गया? आप लोग को बता देना चाहता हूं, राजा राम मोहन रॉय का बहुत बड़ा हाथ है इसके लिए, राजा राम मोहन रॉय। और एक नाम याद रखिएगा, लॉर्ड विलियम बेंटिक, इंडिया के पहले गवर्नर जनरल, ठीक है। ये जो लॉ रिलेटेड था सती प्रथा को खत्म करने के लिए, ये इंट्रोड्यूस किया गया था अठारह सौ उनतीस में। अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा को हमारे देश में खत्म करने के लिए कानून लाया गया था। उस वक्त हमारे देश के गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड विलियम बेंटिक, और राजा राम मोहन रॉय के तर्ज पर, उनके इनिशिएशन पर यह कानून आया था। नेक्स्ट, लखनऊ से किसने रिवोल्ट को लीड किया था? आपके ऑप्शंस आपके स्क्रीन पर हैं। सही उत्तर के दोस्तों बेगम हजरत महल। इनके नाम पर लखनऊ में कई सारी आप आ, मतलब कहते हैं रोड भी इनके नाम पर हैं, रेलवे स्टेशन भी इनके नाम पर हैं। तो बेगम हजरत महल, ठीक है, जो वाजिद अली शाह की बेगम थी, उन्होंने रिवोल्ट 1857 का लीड किया था लखनऊ से। नाउ 1857 के रिवोल्ट के रिगार्डिंग आपको कुछ करेक्ट, मतलब कुछ स्टेटमेंट दिए हैं, आपको बताने हैं इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। Mughal emperor Bahadur Shah was declare as the leader of sepoy, ये करेक्ट है। There was no participation of common people, ये इनकरेक्ट है, कॉमन पीपल ने भी पार्टिसिपेट किया था।
Money lenders and the rich were attack, ये भी करेक्ट है कि जो भी अंग्रेजों के साथ, जिसका भी अंग्रेज के साथ किसी भी तरह का ताल्लुकात है, हम उस पर हमला करेंगे। बड़े बड़े मनी लेंडर्स को भी अटैक किया गया था, बड़े बड़े अमीर लोगों पर भी अटैक किया गया था। तो दूसरा तो इनकरेक्ट है, तो ना ऑप्शन नंबर ए होगा, ना बी होगा, ना डी होगा, सही होगा ऑप्शन नंबर सी, पहला एंड तीसरा। आगे देखते हैं अगला सवाल क्या है। अगला सवाल ये है कि with which fruit did Lord Dalhousie compare the kingdom of Awadh. Lord Dalhousie ने अवध के किंगडम को किस फ्रूट से कंपेयर किया था कि ये तो एक दिन मेरे मुंह में जाएगा ही जाएगा। सही उत्तर है चेरी। और मैं आपको बता देना चाहता हूं लॉर्ड डलहौजी का जो कार्यकाल था वो 1848 से लेकर 1856 था, और 1848 में ही ये एक कानून लेकर आए, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, जो कि एक बहुत बड़ा कारण बना अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का, doctrine of lapse. Now Birjis Qadir was the younger son of, ये नवाब वाजिद अली शाह के बेटे थे, सबसे छोटे बेटे थे, यंगर सन थे, ठीक है। नवाब वाजिद अली शाह जिनको अंग्रेजों ने यह कहकर हटा दिया था अवध से कि तुम, तुम्हें गवर्नेंस करने आती नहीं है, तुम राज्य चला नहीं पा रहे हो, तुम मिसगवर्न कर रहे हो, इसलिए हम तुमको हटा रहे हैं, और उसके बाद इनको पेंशन पर बंगाल भेज दिया था। Now in memoriam was dedicated by the artist to the Christian heroism of British ladies in the India during the mutiny of 1857। अगर आप लोगों ने आखिरी, मतलब इस एनसीईआरटी में इस चैप्टर के आखिरी कुछ पन्नों में अलग-अलग तरह की तस्वीरों से अंग्रेजों ने किस तरह इंडिया के लोगों को डिमीन करने की कोशिश की थी, अपने आप को ग्लोरीफाई करने की कोशिश की थी, उनमें से एक पेंटिंग थी जिसका नाम था इन मेमोरियम, ठीक है, जिसको बनाया था जोसेफ नोएल पैटन ने, ठीक है। और इस पेंटिंग में दिखाया गया था कि किस तरह से ब्रिटिश लेडी है वो रिबेलियंस जो हैं, जो लोग विरोध कर रहे हैं, उनसे अकेले ही भिड़ रही है अपने जान के लिए। नाउ आपको बताना है कि इनमें से जो among the following was not one of the rumours and the prophecies of the nineteen century. New cartridge were greased with the fats of cows and the pigs, spread like the white wildfire across the sepoy lines of North India. ये तो, ये तो सिंपल सी बात है, ये, अ, रूमर्स फैला था कि जो कार्ट्रिज है, जो बंदू-, बंदूक की गोली है रॉयल एनफील्ड की, उसमें गाय और सुअर के चमड़ी को मिलाकर बनाया गया है। There was a rumour that the British government had hatched a gigantic conspiracy to destroy the caste and the religion of the Hindu and Muslims. ये भी करेक्ट है। The rumor says that the British had mixed the bone dust of dogs and goats into the flour that was sold in the market. ये इनकरेक्ट है। आटे में काऊ और पिग के हड्डियों के चूरे मिलाने की अफवाहें उड़ी थी। तो C is the correct answer, क्योंकि आपको इनकरेक्ट पहचानना है। There was fear and suspicions that the British wanted to convert Indians to Christianity, ये भी करेक्ट है। बाकी आपका मतलब आप कह सकते हैं option number C is your right answer, because आपको इनकरेक्ट बताना है। Now what is the correct meaning of the word bell of arms? Bell of arms का सही मतलब क्या था? इसका सही मतलब था अ स्टोर रूम, मतलब वो स्टोर रूम जहां पर हथियार रखे जाते थे उसको बेल ऑफ आर्म्स कहा जाता था अंग्रेजों के दौर में। नाउ अब आपके सामने कुछ स्टेटमेंट हैं, आपको बताने हैं इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। हो सकता है एक करेक्ट हो, हो सकता है दो करेक्ट हो, हो सकता है दोनों के दोनों करेक्ट हो, या हो सकता है दोनों के दोनों इनकरेक्ट हो। The greased cartridge were to be used in the new Enfield rifles, ये करेक्ट है। The British officers tried to explain to the sepoy that the cartridge was were not greased, it was just a rumor. तो दोनों ये दोस्तों ये दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है, ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है। नाउ आपको बताना है इनमें से कौन सा पेयर करेक्ट है। तो इनमें से देखिए सिंपल सी बात है, इन मेमोरियम अभी हम लोगों ने पढ़ा Joseph Noel Paton, relief of Lucknow Thomas Jones Barker. सही उत्तर है द क्लीमेंसी ऑफ कैनिंग, ठीक है, अ जर्नल नेम पंच। तो दोस्तों ये थे कुछ सवाल 1857 के रिवोल्ट के चैप्टर के ऊपर। उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। मुलाकात होगी अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए हेल्दी रहिए, सेफ रहिए, मस्त रहिए।